जी हाँ दोस्तों, अगर आप सीएससी के थ्रू ई स्टम्पिंग सर्विस को एक्टिवेट करा लेते हैं और ई स्टम्पिंग सर्विस आप अपने सीएससी सेंटर से अपने गांव के, अपने शहर के लोगों के लिए ये सेवा उपलब्ध कराते हैं तो इस सर्विस में आपको बहुत ही ज़्यादा इनकम दे सकता है। तो आइए हम पहले बात करते हैं कि ई स्टम्प सर्विस है क्या। तो यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि कोई भी एग्रीमेंट डॉक्यूमेंट्स, कोई भी रजिस्ट्री डॉक्यूमेंट्स या फिर कोई भी एफिडेविट पेपर, ऐसे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिन्हें बनाने के लिए लोगों को अपने नज़दीकी कोर्ट जाना होता है और कोर्ट में जाकर ये सारे डॉक्यूमेंट्स इस प्रकार के स्टम्प पेपर में बनाए जाते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये बीस रुपया के स्टम्प पेपर में ये डॉक्यूमेंट्स बनाया गया है जो कि एग्रीमेंट डॉक्यूमेंट्स है। साथ ही आप लोगों को और भी दिखा दे, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पचास रुपया के स्टम्प पेपर में ये डॉक्यूमेंट्स तैयार किया गया है। जो भी कुछ जो डॉक्यूमेंट्स है ये डॉक्यूमेंट्स तैयार किया गया है। जैसे कि अगर ये रजिस्ट्री डॉक्यूमेंट्स हुआ तो ये डॉक्यूमेंट्स तैयार किया गया है। इसके बाद और भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि पचास रुपया, सौ रुपया, दस रुपया के स्टम्प पेपर में तैयार किया जाता है। एफिडेविट पेपर जैसे कि आप देख पा रहे हैं, एफिडेविट पेपर तैयार किया जाता है। तो इसी प्रकार के डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए, इस प्रकार के स्टम्प पेपर में डॉक्यूमेंट्स बनाने के लिए लोगों को कोर्ट जाना पड़ता है। लेकिन अगर यही डॉक्यूमेंट्स आपके सीएससी सेंटर से ऑनलाइन से बन सकता है, जैसे कि मैं दिखा दूं कि कुछ इस प्रकार का स्टैम्प पेपर आप ऑनलाइन से बना सकते हैं अपने गांव के लोगों, अपने शहर के लोगों के लिए, जिसके लिए भी आप स्टैम्प पेपर तैयार करना चाहते हैं आप तैयार कर सकते हैं। साथ ही इस सर्विस में काम करने से, ई स्टम्प सर्विस में अगर काम करते हैं तो इस सर्विस में आपको बहुत ही ज़्यादा इनकम देखने को मिलेगा। आप इस प्रकार के अगर ऑनलाइन स्टम्प पेपर तैयार कर देते हैं पचास रुपया, सौ रुपया, एक सौ रुपया का, तो इसमें लोगों को कोर्ट जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये आप अपने सीएससी सेंटर से ही इस प्रकार के डॉक्यूमेंट्स बनाकर लोगों के लिए उपलब्ध करा सकते हैं। साथ ही इसमें आपको अच्छा खासा इनकम मिल सकता है। तो अब चलिए बात करते हैं कि अगर आप एक सीएससी वैली है और आप अपने डिजिटल सेवा पोर्टल के मदद से ई स्टम्प का अगर आप आईडी पासवर्ड लेना चाहते हैं तो कैसे आप ले सकते हैं, कैसे इसका रजिस्ट्रेशन होता है और किस प्रकार से आपको किस माध्यम से आईडी पासवर्ड मिलता है। तो यहाँ पर अब मैं बताना चाहूँगा, अगर आप ई स्टम्प का आईडी पासवर्ड लेना चाहते हैं सीएससी के थ्रू तो यहाँ ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करने का कोई भी प्रोसीजर नहीं है। आप ये सब प्रोसीजर, ये सब प्रोसेस ऑफलाइन करेंगे। तो ऑफलाइन कैसे करेंगे, कौन सा फॉर्म भरना होगा, इसके बारे में आप लोगों को कंप्लीट जानकारी मिलने वाला है। तो चलिए आइए बात करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अपने डिजिटल सेवा पोर्टल को ओपन कर रखा है और ई स्टम्प का आईडी पासवर्ड लेने के लिए हम यहाँ पहले क्लिक करेंगे और यहाँ लिखेंगे स्टम्प, इसके बाद सर्च करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ई स्टम्प, स्टॉक होल्डिंग कॉरपोरेशन, यहाँ क्लिक here पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉगिन करने का ऑप्शन है, जो कि आपसे यूज़र आईडी और पासवर्ड मांगा जा रहा है। यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको कैसे मिलेगा, तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं about India e stamping system, इस पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने ई स्टम्पिंग का ये पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं stock holding corporation of India limited, यहाँ से आप CSC e stamping ID password के लिए ऑफलाइन फॉर्म भरेंगे। वो ऑफलाइन फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करना है और किसे सेंड करना है, ये आपको जानकारी वीडियो में मिल जाएगा, आप देखते रहिए। तो सबसे पहले हम यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं application form for stamp duty payment. इसके बाद यहाँ दो नंबर पर आप देख सकते हैं आईडी क्रिएशन फॉर्म। नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं पासवर्ड रीसेट फॉर्म। इसके बाद यहाँ पर एसीसी रजिस्ट्रेशन फॉर्म, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर आपको सीएससी के थ्रू ई स्टम्पिंग का आईडी पासवर्ड लेना है तो इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का फॉर्म ओपन होकर आएगा। चलिए हम इसे बड़ा कर लेते हैं, इसे थोड़ा जूम कर लेते हैं। ये फॉर्म को आपको टोटली फिलअप करना होगा स्टेप बाय स्टेप। चलिए हम बताते हैं कि कैसे आप फिलअप करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं user ID creation form for ACC, नीचे यहाँ पर डेट लिखा गया है, तो यहाँ जिस डेट को आप अपने ये फॉर्म फिलअप करेंगे उसका डेट यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद यहाँ पर नेम ऑफ एसीसी, तो यहाँ पर आप अपने सीएससी सेंटर का जो भी आप अपने सीएससी सेंटर का नाम रखे हैं वो नाम यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, वहाँ का एड्रेस, जो भी आपका सीएससी सेंटर का एड्रेस है वो पूरा एड्रेस यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपका सीएससी सेंटर किस सिटी में है उस सिटी का नाम यहाँ पर डालना है, किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर डालना है और किस स्टेट में पड़ता है उस स्टेट का यहाँ नाम डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड टाइप करना है, जो भी आपका सीएससी सेंटर का पिन कोड पड़ता है वो पिन कोड यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर वेली को अपना फुल नेम टाइप करना है। तो जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट नेम टाइप करेंगे, मिडिल नेम और लास्ट नेम। इसके बाद यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट नंबर यानी सीएससी वैली को यहाँ पर अपना सीएससी आईडी भरना है। इसके बाद यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ भरना है। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर डेजिग्नेशन के बारे में पूछा गया है तो यहाँ पर वैली लिखेंगे। यहाँ पर डिपार्टमेंट के बारे में पूछा गया है तो यहाँ पर सीएससी लिखेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर डायरेक्ट नंबर यानी अगर आपका कोई भी टेलीफोन नंबर है तो यहाँ पर टेलीफोन नंबर डालेंगे, आईएसडी कोड है तो डालेंगे और नहीं है तो यहाँ एनए लिख देंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको ईमेल आईडी के बारे में पूछा जा रहा है तो यहाँ पर सीएससी वैली अपना ईमेल आईडी डालेंगे। इसी ईमेल आईडी पर आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड भेजा जाएगा। तो यहाँ पर सभी डिटेल्स सही से फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर सीएससी वैली अपना एक फ़ोटो लगाएगा। इसके बाद नीचे यहाँ पर वैली अपना एक सिग्नेचर करेगा और सिग्नेचर के ऊपर अपना एक स्टंप, जो भी इसका सीएससी सेंटर का स्टंप बना हुआ है, वो स्टंप यहाँ पर मोहर लगा देगा। स्टंप यानी मोहर लगा देगा। इसके बाद नीचे आएँगे तो यहाँ पर आपको नेम लिखना होगा कि कौन ये फॉर्म फिलअप कर रहा है, उसका नाम यहाँ पर डालेंगे और कहाँ से आप ये फॉर्म भर रहे हैं, जो भी प्लेस है आप अपने गांव से भर रहे हैं या फिर अपने शहर से भर रहे हैं, तो अपना गांव या शहर का नाम यहाँ पर डालेंगे। किस डेट को ये फॉर्म आप भर रहे हैं वो डेट यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, नीचे यहाँ पर और कोई भी डिटेल्स आपको नहीं भरना होगा। इसके बाद तो जैसे ही आप ये फॉर्म भर लेते हैं तो इस फॉर्म को भरने के बाद ये फॉर्म आपको स्कैन करके अपने डीएम को मेल करना होगा, यानी अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर को। तो अगर आपके पास अपने डीएम का, आपके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर का ईमेल आईडी नहीं है तो उसका ईमेल आईडी कैसे निकाल सकते हैं, तो इसके बारे में चलिए हम आप लोगों को दिखा दे रहे हैं। तो अपने डीएम का कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी निकालने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं bank Mitra dot C S C cloud dot in इस वेबसाइट को ओपन किया है। यहाँ से आपको यहाँ कॉन्टैक्ट पर आना होगा, अपने कर्सर को लाना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ डिस्ट्रिक्ट मैनेजर का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा, जो भी स्टेट आपका पड़ता है। इसके बाद यहाँ पर आप अपने जिला का नाम सेलेक्ट करेंगे, जो भी जिला आपका पड़ता है। इसके बाद यहाँ पर सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी डीएम है, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर है सीएससी का, उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पर उसका ईमेल आईडी भी देखने को मिल जाता है और यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर जो कि कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर देखने को मिल जाता है। आप यहाँ से ईमेल आईडी उठाएंगे और इसको जैसे कि हमने बताया कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है, ये फॉर्म फिलअप करके स्कैन करके मेल करेंगे और जैसे आप इसे मेल कर देते हैं अपने डीएम को, तो इसके दो से चार दिन के बाद आपको आपके दिए गए ईमेल आईडी पर ई स्टंपिंग का आईडी पासवर्ड मिल जाता है। यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, आप अगर ई स्टंपिंग का आईडी पासवर्ड लेना चाहते हैं तो पहले तो आप यहाँ से कॉन्टैक्ट नंबर निकाल लीजिए अपने डीएम का और एक बार कॉल करके जान लीजिए कि आपको ई स्टम्प का आईडी पासवर्ड मिलेगा कि नहीं। अगर आपको डीएम बोलता है कि आपका आईडी पासवर्ड मिल जाएगा, आप वो फॉर्म भर के हमें मेल कर दीजिए, तो आप ये फॉर्म भर के उसे मेल कर सकते हैं। साथ ही अगर वो बोलता है कि आपको ये फॉर्म नहीं भरना होगा, आप अपना।